नमस्कार and welcome you all at IndoLogus. आज का हमारा टॉपिक है एडिक्ट्स एंड Inscriptions, यानी कि हमारे जो शिलालेख और अभिलेख होते हैं। अब शुरू करते हैं हमारी वीडियो। सबसे पहले इंस्क्रिप्शन। देखिए, इंस्क्रिप्शन की ज़रूरत हमारे को क्यों पड़ती है? जब भी हम किसी भी चीज़ का अध्ययन करते हैं, उस चीज़ को समझने में हमारे इंस्क्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट रोल करते हैं। अब जैसे आप लोग जाएंगे, लाल किला जाओगे या फिर किसी भी आप हिस्टोरिकल प्लेस पे जाते हो, तो सबसे पहले जिज्ञासा होती है ना कि यार ये कैसे बना होगा, किसने बनाया होगा और क्या-क्या टेक्नोलॉजी लगी लगी होगी। लेकिन जो हिस्टोरियन आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो सारे देखते हैं कि इनके पीछे का जो मुद्दा था, इशू था, क्यों बनाया गया, इनका रीज़न क्या था, या कुछ लिखा है तो वो क्या लिखा है। ठीक है, वही सारी चीज़ें हैं। उसमें हम देखते हैं हमारे शिलालेख है ना, पिलर्स हो गए, इसमें हमारे, अ, फिर हमारे जो बड़े-बड़े पत्थर हो जाते हैं, पत्थरों पे लिखा हुआ है वो हैं, स्तूप हो जाते हैं, स्थापत्य कला हो जाती है, वही सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं। तो वही हमारे ये हैं मेनली जो हमारे कुछ शायद सात आठ जो अभिलेख हैं मेन मेन जहाँ पे हमारे क्वेश्चन बनते हैं वो सारे इसमें इंक्लूड हैं। तो शुरू देख लेते हैं। चलो, Important ancient inscriptions and edicts are regarded as most reliable sources of ancient history because they are generally free of myths and narrate the facts. कुल मिलाकर के जो बात ये है वो ये है कि जो हमारे एंशिएंट Inscriptions हैं और एडिक्ट्स हैं ना, यही सबसे ज़्यादा हमारे पुख्ता सबूत हैं, क्योंकि जो हमारे साम प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या ज़रूरत है ना। जैसे स्तंभ हैं, कुछ लिखा हुआ है उसके ऊपर, अशोक का स्तंभ है या अभिलेख हैं, जो स्तूप बने हुए हैं, तो सामने सामने है ना, वो तो प्रूफ कर रहे हैं कि ठीक है भाई यहाँ पे जो हिस्टोरियन ने लिखा है वो चीज़ें हमारे पे प्रूफ होती हैं। तो मोस्ट रिलायबल सोर्सेज ये हो जाते हैं, ठीक है, और जो नरेट करते हैं फैक्ट को, तथ्यों को बताते हैं, ठीक है। अब इंस्क्रिप्शन ऑफ स्टडी, ये है हमारी एपिग्राफी। इसके बाद study of old writing used in inscriptions and other old records, मतलब हमारे जैसे पूर्व पहले पत्तों पे लिखा जाता था, ठीक है, वो वाले कोई रिकॉर्ड्स हो गए या फिर कुछ और हो गए, पत्थरों पे लिखा हुआ है, पत्तों पे लिखा हुआ है। उसके बाद जो राइटिंग को पढ़ने की जो आर्ट है, ठीक है, जो कला है, जो स्टडी है, उसको बोलते हैं पैलियोलॉजी, ठीक है। इंस्क्रिप्शंस का अध्ययन एपिग्राफी है, लेकिन जो उस पर लिखावट है, ठीक है, जो भाषा है, लिपि है, वो जो लिखा हुआ है उसको पढ़ते हैं, उसको मतलब उसके अध्ययन को बोला जाता है पैलियोग्राफी, ठीक है। फर्स्ट इंस्क्रिप्शन हमारा पाया गया था थर्ड सेंचुरी में, ठीक है, बीसी में, बिफोर क्राइस्ट, मतलब जीसस के जन्म से तीन सदी पहले मान लो, तीन सदी नहीं तीन वर्ष पहले मान लो, ठीक है। और ये भाषा थी कौन सी इनकी? प्राकृत भाषा। यहाँ से शुरू होते हैं हमारे क्वेश्चंस। क्वेश्चन के थ्रू करने में इसको हमारे को ज़्यादा फ़ायदा है और मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज में सारी चीज़ें ऐड कर दूंगा इसमें। किसे पुरातात्विक स्रोत नहीं माना जाता, ठीक है, मेरा मतलब सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें आपका आंसर डायरेक्ट डी है, मैं बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग पता ही होगा। न्यूमिज्मेटिक आप लोग समझते हैं ना, न्यूमिज्मेटिक, न्यूमिज एक आपका ये रूट वर्ड है जो कॉइन को आ, मतलब शो करता है, ठीक है, कॉइन को डिनोट करता है। न्यूमिज्मेटिक सोर्सेज कॉइन, हाँ जी हाँ बिल्कुल, सिक्के तो हमारे बिल्कुल प्रूव करते हैं कि उस समय क्या क्या चीज़ें थीं, क्योंकि हम जब हिस्ट्री में और मिडिवल हिस्ट्री में पढ़ते हैं और सिक्कों का टॉपिक आता है आर्ट एंड कल्चर में, तो उसमें पता चलता है कि किस तरह से राजा महाराजा पहले देवताओं का कितना ज़्यादा प्रभुत्व था, भगवान का प्रभुत्व था, और सिक्कों पे दोनों तरफ भगवान की प्रतिमाएं होती थी। फिर बाद में क्या हुआ कि एक तरफ राजा आ गया, एक तरफ भगवान आ गए, इस तरह की चीज़ें होने लगी, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के न्यूमिज्मेटिक्स हैं, इंस्क्रिप्शन तो हमारे यहाँ ही हैं। ऑब्जेक्ट फाउंड इन एक्सकेवेशन, बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। शुरू में आपने इसकी इमेज देखी होगी, जैसे ये वाली जो इमेज बनी हुई है इसके ऊपर, इसको आप देख सकते हैं, ये वाली बने हुए ना, तो ये सब चीज़ें हमारे को मिल रही हैं, ये सब प्रूफ तो करती हैं कि उस समय का समाज कैसा था। जो ये सब हमारे को हड़प्पा में मिले हुए हैं, पेनेनोक, वो पेनेनोक वाले हो गए, ये चकोर वाले हो गए, ये सारी चीज़ें, ये रहे कॉइन्स आपकी, ठीक है, ये लिखावट हो गई हमारी इंस्क्रिप्शंस। चलिए हम वापस चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर डी है। It includes structures and objects found in excavation, inscriptions and numismatic sources. Our knowledge of prehistoric times and the Harappan culture is exclusively based on source obtained from excavation. Main fact इसमें यही है कि जो हमारी मतलब सबसे उन्नत सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता, उसके भी जब हम सोर्स देखते हैं तो उसमें हम लोग खुदाई से मिले हुए जो हमारे पास स्रोत हैं, ठीक है, उसी की जानकारी को हम लेकर के आगे बढ़ते हैं। ये वाली चीज़ें इसमें हमारी सारी इंक्लूड होती हैं। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन पहला शासक था जिसने अपनी प्रजा और अधिकारियों को पत्थर की सतहों, प्राकृतिक चट्टानों और पॉलिश किए गए खम्भों पर अपना संदेश अंकित किया था? इसका आंसर है ऑप्शन सी, अशोक ही था वो जिसने सबसे पहले ऐसा काम किया था। अब अशोक के जो हमारे अभिलेख मिले हैं उसके बारे में कुछ जानकारी। मेन चीज़ सबसे पहले इनकी जो टाइम पीरियड है वो ये है, इनको बनाया गया था 269 से 232 BCE। आपको पता है ना BCE की टाइमिंग हमारी उल्टी चलती है, मतलब पहले 269 आया होगा, उसके बाद में हमारे को ज़ीरो तक पहुंचना है, ज़ीरो AD पहुंचेंगे तभी जीसस का जन्म होगा और हम लोग कैलेंडर की शुरुआत करेंगे, ठीक है। 269 से 232 BCE में इसकी शुरुआत की गई थी, मतलब इनको बनाया गया था पूरी तरह से। The first tangible evidence of Buddhism, यहाँ पे हमारे को बुद्ध के पहले जानकारी मिलती है, पहले टेंजिबल एविडेंस यहाँ पे मिल जाते हैं हमारे को। अब अशोक के जो अभिलेख मिले हैं वो कहाँ कहाँ मिले हमारे को, वो इंडिया में है, नेपाल है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है। अ, ये जो कुल हैं, कुल मिलाकर के इनका कलेक्शन 33 बनता है, ठीक है। 33 अभिलेखों का संग्रह है और इसमें शिलालेख और गुफा, मतलब गुफा के अंदर जो हमारे भित्ति चित्र होते थे वो भी इसमें इंक्लूड हैं। ओके, अब इसमें ये देखिए, जिसमें आपका ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और ये आपका फिफ्थ पॉइंट, जो ये वाला पॉइंट है ना आपका fifth, he affirmed his trust in Buddhism three jewels in Bhabru edict. मतलब जो इसका भाबरू अभिलेख है उसमें इसने अपने थ्री ज्वेल्स के बारे में बताया। यहाँ पे आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जो थ्री ज्वेल्स हैं, मतलब तीन रत्न जो हैं जिसमें अशोक ने अपने बारे में जानकारी दी है बुद्ध के, बुद्ध से रिलेटेड, वो कौन कौन से थे? सबसे पहले बुद्ध, धर्म और संघ। ये तीन बुद्ध, मतलब अशोक ने अपने तीन डायमेंशन शो किए कि भाई ये तीन चीज़ हैं मेरे ज़िंदगी में जो त्रिरत्न के रूप में काम करते हैं, ठीक है। सबसे पहले बुद्ध, धर्म और संघ। Got it.
इसके बाद है आपका the rock inscription shows how Ashoka law of piety was spread. कुल मिलाकर के यही जानकारी मिलती है। मतलब अशोक को अगर हम जानते हैं, सबसे पहले अशोक के बारे में सुनते ही हमारे माइंड में क्या आता है, धर्म की नीति आती है कि किस तरह की धर्म की नीति होनी चाहिए, ठीक है। धर्म बोल लो धर्म बोल लो, बात एक ही है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। अब जो ये एडिक्ट्स हैं इनको क्लासीफाई किया गया है तीन तर, तीन तरह से। सबसे पहले आते हैं इसमें हमारे कौन से पिलर्स हो गए, ठीक है। इसमें हमारे इसमें स्तंभ लेख मिल गया, ठीक है। इसमें हमारे वो जो हमारा अशोक वो शेर वाला चिन्ह है ना, वो भी हमने इसी से लिया है, पिलर वाले से ले सकते हैं हम। उसके बाद आते हैं हमारे वृहद राजादेश, ठीक है, मतलब वृहद स्तर पर। और फिर आते हैं हमारे लघु शिलालेख, ठीक है, लघु आते हैं मेजर रॉक एडिक्ट और मेजर रॉक inscriptions. अब जो पत्थरों को काट करके बनाया गया और पत्थरों पे जो लिखा गया, ये दो चीज़ें इसमें हमारी इंक्लूड जाती हैं। जैसे जो पत्थरों को पत्थरों पर लिखा गया है, पत्थरों पर शिलालेख के रूप में हमारे को मिला है, इसमें वो हमारे चौदह हैं, number in one to fourteen and two separate ones discovered in, मतलब चौदह तो हमारे साथ साथ मिले ही हैं, उसके साथ साथ दो अलग से हमारे को उड़ीसा में भी मिले हैं, ठीक है। <clears throat> इसके बाद मेक मेजर रॉक inscriptions. अब जो हमारे को लिखा हुआ मिला है वो कौन कौन से हैं, जैसे इसमें हमारे हैं हमारा कौन सा रानी का अभिलेख हो गया, बराबर की गुफाओं में लिखे हुए अभिलेख हो गए, ठीक है। और उसके बाद हमारे ये कंधार में बाइलिंगुअल इंस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं, दो भाषा में लिखे हुए इंस्क्रिप्शन मिले हैं, ठीक है। इसके बाद की चीज़ें क्या थी हमारी, in these inscriptions Ashoka addresses himself as beloved servant of God. इन अभिलेखों में अशोक ने अपने आप को मुख्य रूप से भगवान का दास बताया है, ठीक है, भगवान का सेवक बताया है। और इन्हीं अभिलेखों में अभिलेख इन्हीं अभिलेखों में अशोक को देवनाम पियदसी के नाम से भी दिखाया गया है, ठीक है। An inscription at Maski confirm Devanam Piyadasi's indi identification with Ashoka. मतलब मास्की अभिलेख से हमारे को इस चीज़ की जानकारी पूर्णतः प्राप्त हो जाती है कि अशोक को ही देवनाम पियदसी के नाम से उसमें उल्लेखित किया गया है, ठीक है। इसके बाद का inscriptions discovered in eastern India were written in Magadhi Prakrit using of Brahmin inscript. कुल मिला के इसको आप ऐसे समझिए, जैसे ये है हमारा प्यारा भारत, ठीक है। तो जो हमारे को इस लोकेशन पे हमारे को जो इंस्क्रिप्शन मिले हैं उनकी लैंग्वेज, जो उनकी लिपि है, ठीक है, वो जो लिपि है वो कौन सी है, ब्राह्मी। अब इन्हीं ब्राह्मी लिपि के आधार पर जो अभिलेख मिले हैं वो कौन से में मिले हैं, मगधी प्राकृतिक, ठीक है, मगधी प्राकृत भाषा में लिखे गए हैं, ठीक है। जो इस एरिया में हमारे को सॉरी जो हमारे को इस एरिया में हमारे को इंस्क्रिप्शंस मिले हैं वो ब्राह्मी लिपि का प्रयोग करके मगधी प्राकृतिक भाषा में लिखे गए हैं। समझ गए ना आप लोग, ठीक है, समझ जाएंगे। दोबारा एक बार रिपीट कर लेना पीछे से, आपको आ जाएगा समझ में।
चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अशोक के लुम्बिनी की यात्रा का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? ठीक है, इसका आंसर है option B Rummindei pillar edict. ये जो है ना, देखिए इसमें मैं ये कह रहा था, ये पिलर होते हैं ना, ये वाला हमारा स्तंभ लेख हो जाएगा इस तरह से कि यहाँ पे जो स्तंभ है एक्चुअल में इसका मीनिंग क्या है। अब नेक्स्ट आगे मैं बढ़ाता हूँ थोड़ा सा इसको, यहाँ पे देखते हैं। जैसे these inscriptions are classified as minor pillar inscription. जैसे जो शिलालेख हो गया या फिर गुफा वाला हो गया, तो उनको एक तरह से जो हिस्टोरियन थे उन्होंने उसको मेजर वाले में बांट दिया और जो छोटे थे उनको माइनर में बांट दिया। माइनर मतलब लघु शिलालेख में बांट दिया। The inscription mention Ashoka's visit of Lumbini Rummindei, जो कि रुम्मिनदेई में है, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट थी कौन सी, रूपनदेही, जो कहाँ पर है, नेपाल में लॉर्ड बुद्धास का बर्थ प्लेस है ये। इसमें एक्सप्लेन करने की जरूरत तो नहीं है कुछ भी, फिर भी आप लोग देख लो यार कौन सा हम लोग सामने हैं। The the inscription mention Ashoka's visit, ये जो अशोक की लुम्बिनी यात्रा के बारे में बताता है, जो कि कहाँ पर है, रुम्मिनदेई में। जो डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, रूपनदेही, नेपाल में लॉर्ड बुद्धा's बर्थ प्लेस। ठीक है, अशोका एग्जेम्प्टेड लुम्बिनी फ्रॉम, ठीक है, यहाँ पे जो अशोक जब इसने यात्रा की थी तो इसने जो अनाज का जो टैक्स लिया जाता था ना, उसको घटा करके वन बाई एट्थ कर दिया था। ठीक है, बस यही फैक्ट था इसमें। Brahmi script is used to write the inscription, इसमें भी हमारी कौन सी ब्राह्मी भाषा का प्रयोग किया गया है। ठीक है, इसके आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शिलालेख का प्रयोग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है? ठीक है, answer is option C Allahabad pillar inscription. इसके बाद देखिए इलाहाबाद पिलर Inscription प्रयाग प्रशस्ति। सबसे पहले तो आप लोग प्रयाग का अर्थ समझो क्या होता है, प्रयाग का मीनिंग क्या होता है। प्रयाग का मीनिंग हो सकता है किसी चीज़ से या फिर किसी व्यक्ति का मिलन स्थल। ठीक है, प्रयाग ये इलाहाबाद का प्राचीन नाम भी है, क्योंकि यह गंगा और यमुना पौराणिक, मतलब गंगा और यमुना और पौराणिक सरस्वती नदी, मतलब हमारी जो पुरानी सरस्वती नदी थी ना, उसका मिलन स्थल था। यहाँ पे तीनों नदी आकर के मिल जाती थी, जिसको संगम बोला जाता था। प्रशस्ति का अर्थ था किसी की प्रशंसा करना। ठीक है, प्रशस्ति का अर्थ क्या होता है, किसी की किसी की प्रशंसा करना। प्रयाग प्रशस्ति को मूल रूप से इलाहाबाद के निकट कौशाम्बी में अशोक स्तंभ पर उत्कीर्णित किया गया था, जिसको बाद में इलाहाबाद के किले में स्थापित कर दिया गया। ठीक है, बस इसमें यही फैक्ट है हमारे को जानना है और कुछ भी नहीं, आप लोग पढ़ सकते हैं, इंग्लिश मैंने इसको लिख दिया है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन चालुक्यों की पहली राजधानी थी? ठीक है, answer is option A Aihole inscription. मतलब यहाँ पे क्वेश्चन ये होना चाहिए था कि चालुक्यों की पहली राजधानी के जो हमारे को जानकारी है वो कहाँ से मिलती है, तो वो मिलती है हमारे को कहाँ से, ऐहोल Inscription से। चलिए देखते हैं ऐहोल Inscription के बारे में। सबसे पहले जो ऐहोल की जो लोकेशन है वो है हमारी कहाँ पर, कर्नाटक के अंदर है।
अब ये चालुक्यों की पहली राजधानी भी थी, ठीक है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये देखना है कि एक मैं मंदिर खोज खोजा गया जिसका नाम था मेगुती, ठीक है। मंदिर खोजा गया जिसका नाम क्या था? मेगुती। हम्म जो ये ऐहोल अभिलेख था ना, इसी को बोलते थे क्या चीज़? ऐहोल अभिलेख के रूप में ही इसको जाना जाता है। किसको? मेगुती मंदिर में हमारे को जो इंस्क्रिप्शन मिले हैं, ठीक है। और ये जो अभिलेख मिला है हमारे को ऐहोल वाला, इसकी जो भाषा है वो अभिलेख मिला है आपका संस्कृत और कन्नड़ भाषा में, ठीक है। लिपि इसकी कौन सी है? संस्कृत और कन्नड़ भाषा नहीं, लिपि। लिपि कौन सी इसकी? संस्कृत और कन्नड़। अब पुलकेशिन द्वितीय, हर्षवर्धन की पराजय, पल्लवों पर चालुक्यों की विजय, और इसके साथ साथ आपका अभिलेख में ये भी बताया गया है कि ऐहोल से राजधानी हमारी बादामी हो गई थी बाद में। चालुक्यों की राजधानी ऐहोल से बादामी कैसे ट्रांसफ़र हुई, इसके बारे में जानकारी मिलती है। साथ साथ सिक्स टेन से लेकर के six forty two C E, मतलब इसको आप ए डी बोल सकते हो, ये हमारा बी सी ई नहीं चल रहा है, ठीक है। ईस्वी की बात चल रही है यहाँ पर, छः सौ दस से छः सौ बयालीस ईस्वी के बारे में जानकारी मिलती है। और ये पता चलता है कि पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा इसको लिखा गया है, ठीक है। पुलकेशिन द्वितीय के जो राज दरबारी था रवि कीर्ति, ठीक है, उसका कोर्ट पोएट था, उसने इसको लिखा था। ऐहोल अभिलेख के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख गौतमी पुत्र सतकर्णी से संबंधित है? ठीक है, गौतमी पुत्र सतकर्णी से आपको यहाँ पे साइड में लिखा हुआ है, तो आंसर इज़ बी. जो हमारा नासिक अभिलेख है वो कहाँ से मिलता है, किस किससे संबंधित है हमारा? गौतमी पुत्र सतकर्णी से। यहाँ पे इसमें कुछ भी ऐसा खास है नहीं, बस आपको देखना है कि this inscription was written by his mother Gautami Balsari, ठीक है। गौतमी बालसरी के बालासरी है यहाँ पे, बालासरी, ठीक है, गौतमी बालासरी के द्वारा इसको लिखा गया था। और इसमें भी ऐसा कुछ खास याद करने ऐसा है नहीं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो। प्रारंभिक ब्राह्मी लिपि के साथ मगधी प्राकृत में कौन से शिलालेख लिखे गए हैं? ठीक है, कौन से लिखे गए हैं? Answer is option A, Kalinga edict. ठीक है, मतलब कुल मिला के हमारे को कलिंग के बारे में जानकारी मिलती है, वो किस में लिखी गई है? ब्राह्मी लिपि के साथ साथ मगधी प्राकृत में लिखी गई है, ठीक है, और ये शिलालेख है। अब इसके बारे में कुछ जानकारी देखते हैं। Kalinga edict, the set of rock edicts contain eleven of Ashoka's well known fourteen rock edict. ठीक है, इसमें से हमारे जो अशोक के चौदह अभी हमारे को शिलालेख मिले हुए ना, उसके बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है। और the edict are written in Magadhi Prakrit, कुल मिला के वही चीज़ है जो हमारे मैंने बताया था ना अभी, हमारे को भारत के पूर्वी भाग में जो मिला थी लैंग्वेज मिली थी, वही चीज़ मगधी प्राकृत में ही इसको लिखा गया है। चलिए देखते हैं हमारा आगे, जूनागढ़ अभिलेख किस राजा से संबंधित है? जूनागढ़ अभिलेख किस राजा से संबंधित है? Answer is option A, Rudradaman. ठीक है, यहाँ पे देखते हैं जूनागढ़ अभिलेख के बारे में कुछ जानकारी।
जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन हमारा ये दूसरी शताब्दी के मध्य में बनाया गया था, ठीक है। और इसमें जो हमारी सबसे इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल मिलता है वो मिलता है हमारे को संस्कृत भाषा का, ठीक है। पवित्र संस्कृत की बात जानकारी हमारे को इसमें मिल जाती है। इसके बाद इट स्टेट्स दैट इसने मतलब ये मैं बता रहा हूँ इसको आपको, चंद्रगुप्त मौर्य का राज दरबारी था आपका पुष्यगुप्त, और पुष्यगुप्त द्वारा बनवाई गई सुदर्शन लेक पे एक डैम जो बन रहा था उसके बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। कहाँ पे? गिरनार में, और ये कहाँ पे था? काठियावाड़। अब नेक्स्ट, सातवाहन साम्राज्य के स्रोत कौन से शिलालेख हैं? सातवाहनों के बारे में हमको जानकारी कहाँ से मिलती है? इसका आंसर है डी, नासिक और नानाघाट दोनों से मिलती है, ठीक है। The principal sources of specific information on Satavahana kingdom are Nasik and Naneghat. Gautami Balsari, Balasari, दोनों जगह स्पेलिंग में आप लोग देख सकते हैं, कुछ भी मतलब जहाँ जहाँ मिलती है वैसे लिख देते हैं, लेकिन अब वही एवरेज वही निकलेगा डोमेन, बालासरी या बलसारी कुछ भी पढ़ सकते हैं। Carve the Nasik inscription while Naganika carved Naneghat inscription. इसको आप समझ सकते हैं कि बालासरी ने बनाई थी कौन सी? नासिक इंस्क्रिप्शन, और Naganika carved the Naneghat inscription. दोनों में बस ये फैक्ट है और उसमें कुछ ऐसा मतलब टिपिकल नहीं है जो आप लोग समझ ना सकें। नेक्स्ट है, हाथी गुम्फा शिलालेख किसने अंकित किया था? हाथी गुम्फा अभिलेख के बारे में जानकारी मिलती है हमारे को ऑप्शन डी, खारवेल से, ठीक है। हाथी गुम्फा अभिलेख, इसके बाद हाथी गुम्फा अभिलेख के बारे में जानकारी लेते हैं थोड़ी सी। King Kharavela inscribed the Hathi Gumpha Abhilekh, ठीक है, खारवेल के द्वारा इसके बारे में जानकारी मिलती है हमारे को। Also known as elephant cave inscription, इसको हाथी गुफा के नाम से भी जाना जाता है। From Udayagiri Khandagiri caves in Orissa during the second B C E, ठीक है। उदयगिरी और खंडगिरी केव्स, केव्स जो है हमारी उड़ीसा में, वहाँ पे ये इस्टेब्लिश्ड हैं, जहाँ पे हमारे को मिल जाती है। इसकी भाषा भी प्राकृतिक और ब्राह्मी थी। The main source of information about Kalinga ruler Kharavela is Hathi Gumpha inscription at Udayagiri caves, ठीक है। जो ये हमारी गुफा है, यहाँ पे मेन चीज़ जानकारी मिलती है किसके बारे में? कलिंग रूलर खारवेल, ठीक है। The Hathi the Hathi Gumpha inscription is the only inscription in India that gives year by year description of ruler rulers accomplishment. मतलब साल दर साल जैसे जैसे हमारे जो राजाएं राजा महाराजा हुए उन सब की जानकारी इसमें हमारे को मिल जाती है, ठीक है। साल दर साल जानकारी इसमें मिलती है। नेक्स्ट है हमारा सम्राट अशोक का पहला शिलालेख था जिसमें देव नाम प्रिय या पियदस्सी के बजाय अशोक का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसका आंसर है ऑप्शन ए, मास्की इंस्क्रिप्शन, ठीक है। ये वही वाले फैक्ट हैं जो मैंने आपको बता दिया अभी। मास्की हमारा, मास्की एंड गुजरा, ये दोनों इंपॉर्टेंट एक साथ ही लिए जाते हैं, ठीक है। इसी इंस्क्रिप्शन में अशोक अशोक ने मतलब अशोक ने बोला लोगों से कि आप बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का पालन करें, ठीक है। और इसी से एक और जानकारी मिलती है कि जो हमारा मौर्य साम्राज्य था ना, मौर्य शासन, उसकी जो मतलब रीच थी, जो उसकी पहुंच थी, वो कर्नाटक के कृष्ण घाटी तक थी, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट था इसमें, और ऐसा कुछ नहीं है। और इसको माइनर रॉक एडिक्ट बोलते हैं, लघु है ये।
यहाँ पे होता है हमारे वीडियो का एंड। मुझे होप है आप लोगों को अच्छा लगा हो, और अच्छा लगे तो please do like and subscribe. Thank you.